यदि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन नहीं मिलते हैं तो इस सब्सक्राइब बटन को दबाने के बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करें और फिर इस ऑल के बटन को ज़रूर दबा दें। इसके बाद आपको नोटिफिकेशंस मिलने लगेंगे। नमस्कार दोस्तों, All exam guide guru के यूट्यूब चैनल पर मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों यहां पर फिर से आपके लिए लेकर आ गए हैं पचास क्वेश्चन। रोज आपको पचास क्वेश्चन mcq मिलते हैं और आप में से कुछ ही लोग ये पचास के पचास क्वेश्चन लगाते हैं। और मैं ईमानदारी से ये बता रहा हूँ कि जो भी पचास क्वेश्चन लगाते हैं उनके तीस से प्लस नंबर आते ही आते हैं। वो अपनी पढ़ाई के लिए बहुत ही ज़्यादा डेडिकेटेड हैं और ईमानदारी से टेस्ट को देते हैं, हमेशा देते हैं, ठीक है। और जो लास्ट में मैं क्वेश्चन पूछता हूँ उसके भी आंसर वो बताते हैं। दोस्तों आपको बता दूं आपका सिलेक्शन पक्का है क्योंकि आप अपने प्रति ईमानदार हैं, पढ़ाई के प्रति ईमानदार हैं। तो आज भी आपके लिए वही टेस्ट है, जो नए हैं उनके लिए भी कोशिश करिए पचास के पचास अटेंड करिए क्वेश्चंस और तीस नंबर लाने की कोशिश करिए। स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी के साथ हिस्सा लेने में लेने कौन गया था? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी के साथ Sarojini Naidu ji, option number B यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, हिस्सा लेने गए थे। अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हम चुने गए पाठ्य का रंग बदल सकते हैं किसके द्वारा? तो यहाँ पर फॉन्ट कलर से संबंधित है, यदि आप चुने गए पाठ्य का रंग बदलना चाहते हैं तो option number A font colour यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन में पूछा गया आपसे कनेक्टिंग इंडिया टैगलाइन किससे संबंधित है? तो आपको बता दें कनेक्टिंग इंडिया टैगलाइन जो है वो आपकी संबंधित है बीएसएनएल से, ऑप्शन नंबर ए। नोकिया की एक कनेक्टिंग पीपल, इसकी भी सेम है, लेकिन कनेक्टिंग इंडिया बीएसएनएल भीतर से नहीं लगता, बाहर से नहीं लगता, और भारत संचार दूर निगम लिमिटेड जो भी आप बोल रहे हैं, ठीक है, कनेक्टिंग इंडिया। निम्न में से कौन सी इमारत सबसे पुरानी इमारत है? तो निम्न में से जो ऑप्शंस दिए गए हैं उसके अनुसार सबसे पुरानी इमारत आपकी अजंता की गुफाएं हैं। यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, अजंता की गुफाएं। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सी फिल्म सत्यजीत रे द्वारा निर्देशित की गई है? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा सलाम बॉम्बे, ये मूवी निर्देशित की गई है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, चौदह नवंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, चांद पर पहुंचने वाला दूसरा व्यक्ति कौन था? तो चांद पर पहुंचने वाला दूसरा व्यक्ति बज एड्रिन था। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। पहले व्यक्ति का नाम बताइए, सबसे पहले चांद पर कौन पहुंचा था? पहले व्यक्ति का नाम बताइए। निम्न में से कौन सा राज्य अपनी सीमा हरियाणा से साझा नहीं करता? हरियाणा से किसकी सीमा नहीं लगती? उत्तर प्रदेश की लगती है, हिमाचल प्रदेश की भी लगती है, राजस्थान की भी लगती है। ऑप्शन नंबर बी मध्य प्रदेश की सीमा हरियाणा से नहीं लगती, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश डैश से भी गुजरता है।
बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सिक्किम से गुजरने वाला अक्षांश यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, राजस्थान से भी होकर गुजरता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, सिक्किम और राजस्थान यदि आप देखेंगे तो आपको एक ही लाइन में मिल जाएंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, एक ही अक्षांश पर मिल जाएंगे। निम्न में से किस वायसराय की अंडमान निकोबार में हत्या कर दी गई थी? तो अंडमान में किसकी हत्या कर दी थी? मेयो की, लॉर्ड मेयो की हत्या कर दी थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। ऑफ मैसूर के नाम से किसे जाना जाता है? तो टाइगर ऑफ मैसूर के नाम से टीपू सुल्तान फेमस है। ऑप्शन नंबर बी टीपू सुल्तान यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है, महात्मा गांधी 1915 में डैश से भारत वापस आए थे, कहाँ से आए थे? तो महात्मा गांधी गए थे भैया दक्षिण अफ्रीका। ऑप्शन नंबर ए, यहाँ से 1915 में वापस लौटे, उसके बाद भारत में अंग्रेजों को हिला डाला। वाटरलू कहाँ स्थित है? तो वाटरलू यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका बेल्जियम में स्थित है। Option number D Belgium, Waterloo के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया है जॉन लॉक ने किस सिद्धांत का प्रतिपादन किया? तो जॉन लॉक द्वारा जो सिद्धांत बनाया गया था वो था सामाजिक संपर्क सिद्धांत। ऑप्शन नंबर ए सामाजिक संपर्क सिद्धांत बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जॉन लॉक के बारे में। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है, देख लेते हैं क्या पूछा गया है। विश्व व्यापार केंद्र न्यूयॉर्क का मुख्य वास्तुकार कौन था? तो जो विश्व व्यापार केंद्र न्यूयॉर्क का है उसका मुख्य वास्तुकार मनोरू यमसाकी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इन्होंने विश्व व्यापार केंद्र जो न्यूयॉर्क में है उसका वास्तुकार थे ये। भारत का मूल संविधान कहाँ से प्रकाशित हुआ? तो भारत का मूल संविधान जो प्रकाशित हुआ था देहरादून से प्रकाशित हुआ था। ऑप्शन नंबर डी देहरादून बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा मूल संविधान के लिए। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में निम्नलिखित में से कौन सी भाषा शामिल नहीं है बताइए। आठवीं अनुसूची में आपको सबसे पहले तो ये बताना है कुल कितनी भाषा शामिल है। आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं, कुल भाषाओं भाषाओं की संख्या बताओ कमेंट करके सबसे पहले। अब आपको बता दें कोंकणी बिल्कुल है, सिंधी भी है, कन्नड़ भी है, सिख नहीं है। ऑप्शन नंबर बी सिख। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। भारत की नागरिकता कितने तरीके से प्राप्त की जा सकती है? तो भारत की नागरिकता प्राप्त करने के संविधान के अनुसार पांच तरीके हैं। ऑप्शन नंबर सी पांच तरीकों से भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारे देश में शिक्षा का अधिकार एक अधिकार है किस टाइप का? तो शिक्षा का अधिकार हमारे देश में मूल अधिकार है, याद रखना। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कमेंट करके बताइए आप लोग, शिक्षा का अधिकार तो मूल अधिकार है, आपको बताना है संपत्ति का अधिकार कौन सा अधिकार है, कमेंट करके जरूर बताना संपत्ति का अधिकार कौन सा अधिकार है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, में से कौन सी रिट उच्च न्यायालय द्वारा अधीनस्थ न्यायालय को जारी की जा सकती है? तो जो ऑप्शंस दिए गए हैं, बंदी प्रत्यक्षीकरण नहीं, परमादेश भी नहीं, अधिकार पक्षा भी नहीं, प्रतिषेध। ऑप्शन नंबर सी, उच्च न्यायालय अपने नीचे वाले न्यायालयों को जारी कर सकता है प्रतिषेध। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण किया जाता है? तो भारतीय संविधान के राज्य के नीति निषेधक तत्वों में जो है कार्यपालिका से न्यायपालिका का पृथक्करण दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी राज्य के नीति निषेधक तत्व यहाँ पर इस प्रश्न के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नलिखित में से भारत आने वाला पहला ब्रिटिश जहाज कौन सा था? तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसके अनुसार red dragon option number C ये भारत आने वाला प्रथम जहाज था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में सबसे पहले सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति कब शुरू हुई थी? तो सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति भारत में सबसे पहले 1909 में स्टार्ट हुई थी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सांप्रदायिक की बात हो रही है, याद रखना 1909। हुमायूं का मकबरा किसके द्वारा बनाया गया था? तो हुमायूं का मकबरा बनाने का श्रेय जाता है हमीदा बानो बेगम को। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, हमीदा बानो बेगम। कमेंट करके बताइए हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है, हुमायूं का मकबरा कहाँ पर है, कमेंट करके बताइएगा। निम्न में से किस मुगल सम्राट ने हिंदी संगीत की रचना की? तो हिंदी संगीत का श्रेय जाता है जहांगीर को, बहुत ज़्यादा संगीत प्रेमी था Jahangir. Option number C Jahangir यहाँ पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया है, पहला भक्ति आंदोलन किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो पहला भक्ति आयोजन नानक जी नहीं, मीरा नहीं, रामदास भी नहीं, रामानंद भी नहीं, रामानुज द्वारा आयोजित किया गया था, याद रखिएगा। यहाँ पर चारों ऑप्शन गलत हैं। रामानुज द्वारा पहला भक्ति आंदोलन जो है आयोजित किया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। महाराष्ट्र के सबसे महान कवि कौन से हैं? तो महाराष्ट्र के सबसे महान कवि का नाम है तुकाराम जी। यदि आप महाराष्ट्रियन हो तो आपने इनके बारे में सुना होगा, महाराष्ट्रियन नहीं भी हो तो आपने कहीं ना कहीं सुना होगा तुकाराम जी का नाम। अगला क्वेश्चन, योग्यता की उत्तरजीविता किसका कथन है? तो योग्यता की उत्तरजीविता ये कथन है डार्विन का। ऑप्शन नंबर ए डार्विन, बात आप सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही आंसर है। भारत के पहले कमांडर इन चीफ कौन थे? तो भारत के सबसे पहले commander in chief, most IMP question है, विविध का क्वेश्चन है, ये आ सकता है, कभी भी पूछा जा सकता है क्योंकि ये चेंज नहीं होंगे। जनरल के एम करियप्पा जी ये पहले कमांडर इन चीफ थे। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
पहली महिला जिसने सभी सात प्रमुख समुद्रों को तैरकर पार किया है कौन थी? तो पहली महिला जिसने सातों समुद्र को तैरकर पार पार किया था उनका नाम था बुला चौधरी जी, ऑप्शन नंबर बी। याद रखना ये भी आपको एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है और कभी भी पूछ सकते हैं क्योंकि ये चेंज नहीं होगा। चर्चित किताब मालगुडी डेज के लेखक कौन है? तो मालगुडी डेज के लेखक आर के नारायण जी हैं। Option number D R K Narayan ji यहाँ पर इस प्रश्न के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा पुरस्कार खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने पर दिया जाता है? तो खेल के क्षेत्र में आपका अर्जुन अवार्ड दिया जाता है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा जो ऑप्शंस दिए उनके अनुसार। आपको कमेंट करके बताना है, करंट का एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, हाल फिलहाल में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज हो गया है, क्या रखा गया है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज करके? कमेंट करके बताइएगा। कौन सी संस्था मूर्ति देवी पुरस्कार प्रदान करती है? तो मूर्ति देवी पुरस्कार जो संस्था है उसका नाम है भारतीय ज्ञानपीठ संगठन, ऑप्शन नंबर सी, ये मूर्ति देवी पुरस्कार प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के गृह मंत्रियों में से किस एकमात्र राजनेता को भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? तो भारत के गृह मंत्रियों में से केवल एक हैं आपके जी बी पंत जी, जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया, रानी एलिजाबेथ ने नाइटहुड का खिताब किसको दिया था इनमें से? तो रानी एलिजाबेथ ने नाइटहुड का खिताब सलमान रुश्दी जी को दिया था। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न में आपसे पूछा गया, भारतीय कॉफी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो भारतीय कॉफी अनुसंधान संस्थान है चिकमंगलूर में, ऑप्शन नंबर ए। आपको अब कमेंट करके बताना है चिकमंगलूर किस राज्य में पड़ता है। ऑप्शन नंबर ए जो दिया हुआ है वो किस राज्य में पड़ता है चिकमंगलूर, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगले प्रश्न में पूछा गया, नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ पर है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान Patiala, option number C Patiala में स्थित है। अगले प्रश्न में देख लेते हैं क्या पूछा गया है, किस वर्ष 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था? तो सबसे पहले आप सभी को पता है आज़ादी के पहले इन्होंने 1930 में मना लिया था 26 जनवरी को स्वतंत्रता। वैसे 26 जनवरी क्या है? गणतंत्र दिवस, लेकिन 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए सही आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आता है, लोग सिर खुजाने लगते हैं, सोचते हैं प्रिंटिंग मिस्टेक है। भारत में टेलीग्राफ सेवा का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? तो सबसे पहले टेलीग्राफ प्रारंभ हुआ था 1900, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका अठारह, माफ कीजिएगा अठारह सौ चौवन में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए अठारह सौ चौवन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, टेलीग्राफ। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा की प्रेरणा किससे ली थी? तो महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा की प्रेरणा जो ली थी वो थोरो से ली थी। ऑप्शन नंबर ए थोरो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? तो भारत में गरम दल के इनमें से जो प्रमुख नेता थे उनका नाम था बाल गंगाधर तिलक। लाल बाल पाल की जोड़ी चलती थी, आप सभी को पता होगा। ऑप्शन नंबर डी बाल गंगाधर तिलक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यूरोप की सबसे लंबी नदी बताइए कौन सी है? तो यूरोप की सबसे लंबी नदी का नाम है वोल्गा नदी। ऑप्शन नंबर डी वोल्गा नदी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यूरोप के बारे में। संसार में स्वच्छ जल की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो साफ पानी की सबसे बड़ी झील जो है आपकी मीठे पानी की सुपीरियर झील झील ऑप्शन नंबर डी सुपीरियर झील बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। निम्न में से कौन सी नदी जर्मनी में बहती है? तो जर्मनी में सीन नदी, वोल्गा नदी नहीं, थेम्स भी नहीं बहती है, डैन्यूब नदी बहती है। ऑप्शन नंबर सी जर्मनी में डैन्यूब नदी। कमेंट करके बताइए थेम्स नदी ऑप्शन नंबर डी पे जो दिया है ये कहाँ पर बहती है, ऑप्शन नंबर डी वाली, कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लोकसभा अध्यक्ष के मताधिकार को क्या कहा जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष के मताधिकार को कहा जाता है निर्णायक मत। ऑप्शन नंबर ए निर्णायक मत कहा जाता है। जब जरूरत पड़ती है और वो वोट डालते हैं तो वो निर्णायक मत रहता है, याद रखना। राज्यसभा द्वारा नियुक्त महासचिव किस रैंक के बराबर होता है? तो राज्यसभा द्वारा जो महासचिव नियुक्त होता है वो भारत सरकार के कैबिनेट सचिव के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर भारत सरकार का कैबिनेट सचिव बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। अगले प्रश्न में पूछा गया राज्यसभा के कितने सदस्य प्रत्येक दो वर्ष बाद निर्वाचित किए जाते हैं? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। एक तिहाई सदस्य वैसे तो छह साल के लिए होता है, लेकिन हर दो वर्ष बाद एक तिहाई सदस्य चेंज हो जाते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस क्वेश्चन के लिए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, पश्चिम भारत में चालुक्यों को किसने विस्थापित किया था? तो पश्चिम भारत में चालुक्यों को पल्लवों ने विस्थापित किया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी पल्लव बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। होलसेयों की राजधानी क्या थी इनमें से बताइए। तो होलसेयों की राजधानी आपकी, ये आपका अंतिम क्वेश्चन है, पचासवां क्वेश्चन है। तो द्वार समुद्र राजधानी थी होलसेयों की, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर द्वार समुद्र बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये मैंने आपको पचास क्वेश्चन करा दिए फटाफट। दोस्तों अब आपको कमेंट करके बताना है कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम। बिल्कुल इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूं, ये आपका सरप्राइज क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इक्यावन समझ लो। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।